हेलो एवरीवन, मैं khushbu और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel education tech flow. तो आज की वीडियो में हम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं, जो कि हमारे Deled के जो सब्जेक्ट हैं हमारे, आप मैं आप जानते हैं मैं सब्जेक्ट की वीडियो बना चुकी हूँ कि हमारे Deled में टू ईयर में कौन-कौन से सब्जेक्ट होने वाले हैं। तो सबसे पहले जो हमारा चैप्टर है, जो यूनिट वन है हमारा, वो child development पर ही है। तो child development के बारे में आज हम थोड़ा सा डिस्कस करने वाले हैं। इसके दो तीन पार्ट हो जाएंगे, तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। आपका पूरा syllabus मैं कवर कराऊंगी Deled का, क्योंकि आप जानते हैं आपका एडमिशन हो चुका है, थोड़े ही दिन बाद आपकी पढ़ाई भी स्टार्ट हो जाएगी। तो अभी कोई ऑफलाइन तो पढ़ाई स्टार्ट होनी नहीं है, आप जानते हैं कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आई हुई है, तो आपकी ऑनलाइन ही पढ़ाई होगी। तो इसी तरह से आप थोड़ी थोड़ी नॉलेज ले, लेते रहिए ताकि आपको बाद में कोई परेशानी ना हो। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे Deled का जो हमारा फर्स्ट यूनिट का जो सबसे पहला चैप्टर है वो है concept and principle of growth and development. तो child development के बारे में हम growth and development के बारे में आज इस टॉपिक पर बात करेंगे। तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि आप अगर स्किप करते हैं then आप एक अच्छी नॉलेज लेने से थोड़ा सा महरूम रह जाएंगे, थोड़ा सा पिछड़ जाएंगे, आप अच्छी नॉलेज नहीं ले पाएंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में ही पढ़ाने वाली हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि हिंदी मीडियम से पढ़ेंगे और बहुत, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि इंग्लिश मीडियम से पढ़ेंगे। तो इसीलिए इसका सबसे अच्छा सॉल्यूशन यही है कि हम दोनों मीडियम में पढ़ें, जिससे आपको कोई भी परेशानी ना हो। तो सबसे पहले हम growth and development के बारे में ही बात करेंगे। ग्रोथ जो है उसे हिंदी में वृद्धि कहा जाता है एंड डेवलपमेंट को हिंदी में विकास कहा जाता है। आप जानते हैं ये लाइफ प्रोसेस है। वृद्धि और विकास हमारे जीवन के एक ऐसे तत्व हैं जिनके बिना हमारा अस्तित्व ही नहीं है, क्योंकि जब तक हमारी वृद्धि ही नहीं होगी तो हम बड़े कैसे होंगे, और जब तक हमारा विकास नहीं होगा तब तक हमें सूझबूझ की समझ ही नहीं आ पाएगी। तो इसीलिए वृद्धि और डेवलपमेंट, वृद्धि और विकास हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फिर जान लेते हैं growth and development के बारे में, वृद्धि और विकास के बारे में। तो लाइफ प्रोसेस है, आगे की ओर बढ़ता बढ़ना सिखाते हैं ये हमें, क्योंकि विदाउट this things हम कुछ भी नहीं हैं, इनके बिना हम कुछ नहीं कर सकते। तो जो हमारा ग्रोथ है वो क्वांटिटेटिव है। क्वांटिटेटिव मतलब मात्रात्मक है, हम उसे गिन सकते हैं, वृद्धि को हम गिन सकते हैं। अब आप सोचेंगे कि हम वृद्धि को किस तरह गिन सकते हैं, जैसे कि जब एक छोटा बच्चा होता है वो थोड़ा सा बड़ा होता है तो हम उसकी हाइट का पता लगा सकते हैं। जब छोटा बच्चा होगा तो उसमें वेट भी बहुत कम होता है, बट जब वो थोड़ा बड़ा होता जाता है, खाने पीने लगता है, तो उसका वेट भी बढ़ने लगता है, उसके हाथों का साइज़, पैरों का साइज़, उसके बाल बढ़ जाते हैं। तो जो भी गिनने वाली चीज़ें हैं, जो भी क्वांटिटेटिव चीज़ हैं, जिन चीज़ों को हम गिन सकते हैं उसको ग्रोथ में रखा जाता है। ग्रोथ मीन्स वृद्धि, वृद्धि को हम गिन सकते हैं। देन जो हमारा डेवलपमेंट है, जो विकास है, विकास को हम नहीं गिन सकते, वो क्वालिटेटिव होता है। प्लस क्वांटिटेटिव भी होता है, इसमें मात्रात्मक भी आ जाता है, बट ज़्यादातर तो गुणात्मक और मात्रात्मक दोनों होता है विकास में। अब गुणात्मक किस तरह से आप जानते हैं कि एक बच्चा छोटा होता है, जब वो बड़ा होता है तो उसमें थोड़ी बहुत समझ आने लगती है, वो बोलना सीखता है, माँ कहता है, पापा कहता है, दादा कहता है, दादी कहता है, तो हम यह तो नहीं कह सकते हाँ ये इतना सीख गया, क्योंकि हमें नहीं पता कि उसके अंदर कितनी नॉलेज आई है। थोड़ा और बड़ा होता है वो, थोड़ा सा पढ़ाई हम उसे पढ़ाने लगते हैं, देन वो पढ़ना सीख जाता है, थोड़ा सा समझदार सा हो जाता है, अपने पहचानने लगता है लोगों को। तो उस चीज़ को हम गिन तो नहीं सकते, सिर्फ हम महसूस कर सकते हैं। तो इसीलिए जो हम जो जिन चीज़ों को हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं, गिन नहीं सकते, उन्हें हम डेवलपमेंट की कैटेगरी में रखते हैं, जिन्हें हम गुणात्मक कहते हैं हिंदी में। तो विकास की कैटेगरी में वो चीज़ें आती हैं जिन्हें हम गिन नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको ग्रोथ और डेवलपमेंट बहुत अच्छे से समझ आया होगा कि ग्रोथ और डेवलपमेंट में किन किन चीज़ों को रखा जाता है। और ये एक ऐसा लाइफ प्रोसेस है जो कि हर जीवित प्राणी में है, फिर चाहे वो इंसान हो, जानवर हो, पेड़ पौधे हो, हर जो जो भी चीज़ सांस लेती है उसके अंदर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ज़रूर होती है। अगर हम बात करें प्लांट की, एक पौधे की, तो एक पौधा छोटा सा होता है। हम पौधे की भी बात ना करें, हम एक बीज की बात करें, एक बीज जिसे हम मिट्टी में दबा देते हैं, जब उसकी वृद्धि होती है तो क्या होता है, वो उसके अंदर से एक फूल खिलता है, वो फूट जाता है, छोटा सा पौधा बन जाता है, उसे हम पानी देते हैं, वो और बड़ा हो जाता है और उसे धूप मिलती है, पानी मिलता है, उसे ऑक्सीजन मिलती है। तो इसी तरह से ऑक्सीजन हमें देता है पेड़, नाइट्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड खुद लेता है। तो इसी तरह से एक इतना सा बीज भी एक इतना बड़े पेड़ के रूप में परिवर्तित हो जाता है। तो उसी तरह से एक व्यक्ति है, एक इंसान है, जब वो छोटा होता है उसके बाद इतने बड़े हो जाते हैं, हम जवान हो जाते हैं, बाद में बूढ़े भी हो जाते हैं। तो ये लाइफ प्रोसेस हमारा पूरी लाइफ चलता रहता है, कभी भी हमारी ग्रोथ जो हमारा डेवलपमेंट है वो कभी भी नहीं रुकती। हाँ, अगर हम ग्रोथ की बात करें तो ग्रोथ जो है एक टाइम पीरियड पर आकर रुक जाती है। अब क्यों रुक जाती है, आप जानते हैं कि अगर हमारी ग्रोथ लगातार चलती रही तो हम तो पहाड़ की तरह इतने बड़े हो जाएंगे ना, क्योंकि आप जानते हैं हमारी हाइट जो ज़्यादातर मानते हैं लोग कि एटीन ईयर तक ही हमारी हाइट बढ़ती है, बट हमारा डेवलपमेंट जो है, हमारा विकास जो है पूरी लाइफ चलता रहता है, क्योंकि सीखने की कोई उम्र नहीं होती, तो हम किसी भी उम्र में कुछ भी सीख सकते हैं। बट ग्रोथ जो है वो तो एक टाइम पीरियड में रुक जाएगी। अब हमारे हाथ जो है इतने बड़े होने तो इतने ही बड़े होंगे, हमारी हाइट है इतनी बड़ी होनी है तो इतनी ही होएगी। तो इसी तरह से हमारी दो सौ छः हड्डी है तो दो सौ छः ही रहेंगी, वो दो सौ बारह नहीं हो जाएंगी। तो उसी तरह से जो ग्रोथ है वो एक टाइम पीरियड पे आकर रुक जाती है, बट जो हमारा डेवलपमेंट है वो कभी भी नहीं रुकता। जब से हम पैदा हुए हैं और जब तक हमारी मृत्यु नहीं हो जाती तब तक डेवलपमेंट चलता ही रहता है, एक व्यक्ति के अंदर विकास चलता ही रहता है। सो I hope कि आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। अब हम कुछ और चीज़ें जान लेते हैं ग्रोथ और डेवलपमेंट के बारे में, क्योंकि यह टॉपिक हमारा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि ये आपका DELED के syllabus का सबसे फर्स्ट टॉपिक है कि ग्रोथ और डेवलपमेंट क्या है, इनका कॉन्सेप्ट क्या है, प्रिंसिपल क्या है या फिर डिफरेंस क्या है, हम कुछ भी कह सकते हैं। और आप, अगर आपका एग्जाम हुआ है तो सबसे पहला क्वेश्चन आपका growth and development पर ही पूछा जाएगा। तो जो हमारा ग्रोथ है वो क्या होती है, फिजिकल ग्रोथ होती है, मीन्स फिजिकल हमारी शारीरिक, शारीरिक वृद्धि होती है। अब शारीरिक वृद्धि को ही तो हम गिन सकते हैं, मानसिक हुई हमारी और अलग भी चीज़ें होती हैं तो हम उन्हें थोड़ी ना गिन सकते हैं, सिर्फ हम शारीरिक वृद्धि को गिन सकते हैं। मीन्स हम अपने उंगलियों को देख सकते हैं कि हमारी उंगली पहले इतनी थी फिर इतनी हो गई। हम अपने बालों को गिन सकते हैं कि हमारे बाल पहले इतने थे अब इतने हो गए। हाइट नाप सकते हैं हम या पहले चार फुट थी अब पाँच फुट हो गई है। हमारे दांत पहले कम थे अब ज़्यादा हो गए हैं। टोटल तो बत्तीस ही दांत होते हैं आप जानते हैं। तो इसी तरह से फिजिकल ग्रोथ को हम नाप सकते हैं, हम गिन सकते हैं। और ये एक शॉर्ट टर्म होता है, मैं आपको बता चुकी हूँ कि एक टाइम पीरियड पर आकर रुक जाता है, तो इसीलिए फिजिक ये हमारी ग्रोथ जो है इसे शॉर्ट टर्म भी कहा जाता है। एक शॉर्ट टर्म होता है ये, और जो हमारा बिग टर्म है वो है डेवलपमेंट। जो शॉर्ट टर्म ये अब यह है लॉन्ग शॉर्ट टर्म हो गया हमारा ग्रोथ और लॉन्ग टर्म हो गया हमारा डेवलपमेंट। तो यह दोनों आपस में एक दूसरे से संबंधित है, क्योंकि अगर एक चीज़ नहीं होगी तो दूसरी का कोई अस्तित्व ही नहीं है। क्योंकि अगर हमारी ग्रोथ ही नहीं हुई तो हमारा डेवलपमेंट का क्या फ़ायदा, या फिर हमारा डेवलपमेंट हुआ हमारी ग्रोथ ही नहीं हुई तो डेवलपमेंट का क्या फ़ायदा। तो इसीलिए दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं हमारे जीवन के लिए। अब हम डेवलपमेंट के बारे में जान लेते हैं कि डेवलपमेंट में किन किन टॉपिकों को रखा गया है, किन किन चीज़ों को रखा गया है। तो सबसे पहले मेंटल डेवलपमेंट मीन्स मानसिक जो हमारा विकास है, देन इमोशनल भावनात्मक विकास, फिजिकल शारीरिक विकास और सोशल यानी सामाजिक विकास। तो ये सभी विकास जो है हमारे ये डेवलपमेंट में आते हैं, बट जो हमारा शारीरिक है वो हमारा शॉर्ट टर्म में आता है। अब शॉर्ट जो हम लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म में हमारा शारीरिक भी आ गया, it means विकास और वृद्धि दोनों बराबर है, क्योंकि हमने पढ़ा था गुणात्मक प्लस मात्रात्मक क्या हुआ, डेवलपमेंट हुआ। तो हमारा मात्रात्मकता हमारा ग्रोथ और गुणात्मकता हमारा डेवलपमेंट, तो इन दोनों को मिलाकर ही हमारी लाइफ बनती है। तो आप इसे बहुत अच्छे से ध्यान में रखिएगा और आप इसको एक डायग्राम के सहायता से भी एग्जामिनर को समझा सकते हैं। देन आप इनमें कंपेरिजन करके भी बता सकते हैं। आप कंपेरिजन किस तरह से आपको करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो एक साइड हमने ग्रोथ लिया है वृद्धि, एंड एक साइड हमने लिया है डेवलपमेंट विकास। तो अब हम दोनों में डिफरेंस जान लेते हैं कि किसमें क्या डिफरेंस है, क्या चीज़ है। तो जो हमारा ग्रोथ है वो मात्रात्मक है, हम इसे गिन सकते हैं, और जो हमारा डेवलपमेंट है वो मात्रात्मक भी है गुणात्मक भी है, मीन्स हम इसे गिन भी सकते हैं और नहीं भी गिन सकते, क्योंकि कोई बच्चा कितना इंटेलिजेंट है हम ये तो नहीं बता सकते कि एक नंबर इंटेलिजेंट है, दो नंबर इंटेलिजेंट है, हम ऐसा बिल्कुल नहीं बता सकते। हाँ, हम बस ये ज़रूर कह सकते हैं कि हाँ ये बहुत इंटेलिजेंट है।
तो आई होप कि आपको समझ आया होगा। देन जो हमारी ग्रोथ है वो शारीरिक परिवर्तन, हमारे शरीर में जो भी परिवर्तन होते हैं वो सब ग्रोथ में आते हैं। बट जो हमारे फिजिकल, मेंटल, सोशल जो भी हमारे चेंजेस होते हैं, हाँ हम मीन्स हमारे माइंड सेट चेंज होता है, हमारी जो थिंकिंग है वो चेंज होती है, हमारी फीलिंग्स चेंज होती हैं, तो उन सबको हम डेवलपमेंट में रखते हैं, मीन्स विकास के कैटेगरी में रखते हैं। अब नैरो ग्रोथ, अब नैरो ग्रोथ क्या है मैं आपको बताती हूँ कि एक नैरो ग्रोथ मीन्स एक स्मॉल क्वांटिटी में शॉर्ट टर्म क्वांटिटी है हमारी ग्रोथ, तो इसीलिए इसे नैरो ग्रोथ कहा गया है। बट जो हमारे डेवलपमेंट है वो व्यापक है, मीन्स पूरा है, इसीलिए इसे कंपेरिजन कहा गया है, क्योंकि जो हमारा डेवलपमेंट है वो पूरा लाइफ प्रोसेस है। बट जो नैरो ग्रोथ है, जो हमारी ग्रोथ है वो एक शॉर्ट टर्म में, शॉर्ट टर्म की प्रोसेस है, लाइफ प्रोसेस। तो आई होप कि आपको यहाँ तक बहुत अच्छे से समझ आया होगा। देन हमारा जो फोर्थ पॉइंट है, हमारा जो फोर्थ पॉइंट है एक बार हम उसे भी देख लेते हैं। प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं, जो ग्रोथ है हम उसे प्रत्यक्ष रूप से मीन्स अपनी आंखों से बिल्कुल आराम से देख सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं, अब मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ। आप अभी अपने घर में हैं, आप कहीं पर घूमने जाते हैं, मान लीजिए आप अपने गाँव गए तो गाँव में क्या कहते हैं, अरे तू तो पहले आया था जब तो इतना छोटा था, अब तो इतना बड़ा हो गया, पहले तो तू गोरा था अब काला हो गया, या फिर काला था अब गोरा हो गया, अब पहले तेरी हाइट कम थी अब ज़्यादा हो गई। तो इसी तरह से हमें बोलते हैं ना सब कि पहले पतला था अब मोटा हो गया, या फिर अब पहले मोटा था अब पतला हो गया। तो इसी तरह से ग्रोथ को हम प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं, बट जो हमारी डेवलपमेंट है उसे हम नहीं देख सकते, उसे सिर्फ हम अपने अनुभव के हिसाब से ही बता सकते हैं। जैसे कि कोई बच्चा पढ़ाई कर रहा है, वो हम उसने हमने उसकी पढ़ाई देखी तो हम कह सक कहते हैं कि अरे तू तो पढ़ाई में बहुत अच्छा है। अब हम यह तो नहीं कहेंगे कि तू पढ़ाई में इतने नंबर का है, पढ़ाई में उतने नंबर का है, हम यही तो कह सकते हैं कि तू पढ़ाई में बहुत अच्छा है, और कुछ तो हम कह ही नहीं सकते। तो इसीलिए जो हमारा डेवलपमेंट है वो अप्रत्यक्ष रूप होता है। देन उसके बाद एक स्तर के बाद धीमा, हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि ग्रोथ जो है हमारी जो वृद्धि है वो एक टाइम पीरियड पे रुक जाती है। तो आप कौन से टाइम पीरियड होते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले शैशवावस्था, जब बच्चा बहुत छोटा होता है, मीन्स जब वो पैदा होता है तब उसकी जो वृद्धि होती है वो बहुत तेज़ होती है, एकदम फास्ट स्पीड में होती है। देन बाल्यावस्था बहुत मिडिल एज में आ जाता है मीन, तो उसकी जो आ, उसकी जो ग्रोथ है वो थोड़ी सी धीमी हो जाती है, स्पीड कम हो जाती है ग्रोथ करने की। देन जो हमारा लास्ट है वो किशोरावस्था। किशोरावस्था आप जानते हैं, मैं जो हूँ उस टाइम अपनी किशोरावस्था में हूँ, तो इस टाइम मुझ में जो ग्रोथ होगी वो एकदम फास्ट होगी, मैं इसमें हाइट जो है एकदम तेज़ी से बढ़ेगी। अगर मेरे को मोटा होना है तो मैं एकदम जल्दी से मोटी होऊंगी, जो भी चीज़ होगी एकदम फास्ट स्पीड में होगी, जो भी ग्रोथ होनी है मेरे अंदर एकदम फास्ट होगी। तो इसी तरह से जो ग्रोथ है एक टाइम पीरियड पे आकर रुक जाती है। मीन्स हम एटीन के हो जाते हैं, थोड़ा ज़्यादा कोई हो जाते हैं तो हमारी हाइट उस टाइम पे आकर रुक जाती है, उसके बाद हमारी हाइट नहीं बढ़ती। उसी तरह से अगर हम डेवलपमेंट की बात करें तो अब हमारे डेवलपमेंट में ऐसा कुछ भी नहीं है कि टाइम पीरियड पे आके रुक जाए, बल्कि ज़िंदगी भर चलती रहती है। डेवलपमेंट जो है, हमारा विकास जो है, वो पूरी ज़िंदगी चलता रहता है। पूरी ज़िंदगी हम कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं, अनुभव करते रहते हैं, कुछ नया लेसन याद करते रहते हैं। जैसे कि अब भी आप क्या सीख रहे हैं, growth and development, जो कि हमारे DELED का फर्स्ट चैप्टर है, फर्स्ट यूनिट है, child and development का टॉपिक पढ़ रहे हैं आप। तो इसी तरह से आप आज भी सीख रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, कुछ अपने अंदर पा रहे हैं, आगे की ओर बढ़ रहे हैं। किस लिए? अपना करियर बनाने के लिए, एक टीचर बनने के लिए, अपने सपनों को पूरा करने के लिए। तो हम लास्ट टॉपिक जान लेते हैं growth and development का, जो कि है ग्रोथ जो है वो एक नकारात्मक है। अब नकारात्मक क्यों है मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि एक टाइम पीरियड आने के बाद जब हम बूढ़े हो जाते हैं तो क्या होता है, हमारी स्किन ढीली हो जाती है, झाइयाँ पड़ जाती हैं, झुर्रियाँ आ जाती हैं। आप जानते हैं, आपने बहुत सारे बूढ़े इंसानों को देखा होगा, उनकी खाल अगर हम इस तरह से उठाते हैं तो एकदम उठ ही जाती है। तो इस तरह से उनकी स्किन ढीली हो गई, तो इसीलिए ग्रोथ को नकारात्मक भी माना गया है। मीन्स जब हम छोटे होते हैं तब तो एकदम बहुत तेज़ी से हमारी ग्रोथ होगी, बट जब हम बूढ़े हो जाएंगे, हमारा लास्ट स्टेज आ जाएगी, तब हमारा जो अभी हमारा ग्रोथ हुई थी वो सब नकारात्मक होने लगती है। मीन्स उसका उल्टा होने लगता है। पहले हम बहुत अच्छे, बहुत एकदम बड़े हो रहे थे, फिर बाद में हमारे अंदर एकदम बीमारियाँ आ जाती हैं, हाँ हम बहुत कमज़ोर हो जाते हैं, दुबले पतले हो जाते हैं, हमारे अंदर की ताकत ख़त्म हो जाती है। तो इसी तरह से ग्रोथ को नकारात्मक माना गया है। अब जैसे बाल झड़ना, हम बूढ़े हो जाएंगे, बाल झड़ने लगते हैं लोगों के, बुढ़ापे में दांतों का गिरना, आप जानते हैं जितने भी बूढ़े व्यक्ति होते हैं उनके दांत नहीं होते। तो I hope कि आपको ग्रोथ का नकारात्मक थिंग समझ आ गई होगी कि ग्रोथ को नकारात्मक स्टेज में क्यों रखा गया है। अब जो हमारी डेवलपमेंट है वो पॉजिटिव है। अब पॉजिटिव क्यों है? क्योंकि इसमें गलत व्यवहार को ऐड नहीं करते, कोई भी गलत थिंकिंग हो, कोई भी गलत व्यवहार हो, उसको हम डेवलपमेंट में कभी भी ऐड नहीं करते। डेवलपमेंट में किन किन चीज़ों को ऐड किया जाता है? सोशल, इमोशनल, मेंटल, फिजिकल, इन सब चीज़ों को ऐड किया जाता है कि हमारे क्या, किस तरह से हम बढ़ रहे हैं आगे, हमारे कितने ईमानदार हैं, हमारे अंदर कितनी नॉलेज है, कितना टैलेंट है, इन सब को हम डेवलपमेंट में रखेंगे। बट जो हमारा शारीरिक विकास है, हमारी फिजिकल हेल्थ है, इन सबको हम वृद्धि यानी कि ग्रोथ में रखते हैं। तो I hope कि आपको growth and development, वृद्धि और विकास बहुत अच्छे से समझ आया होगा कि दोनों में क्या डिफरेंस है। अब आप जो भी बुक खरीदेंगे उसमें आपको अलग-अलग डेफिनेशंस दी गई होंगी growth and development की। तो I hope कि आप वो डेफिनेशंस बहुत अच्छे से याद की करेंगे, क्योंकि अ-, अक्सर, अ, जो हमारी डेफिनेशन है वो अक्सर एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। और अगर आप फिर भी कोई डेफिनेशन याद नहीं करते हैं तो एक ट्रिक है, मैं आपको बताती हूँ। आप अपने माइंडसेट से कोई भी डेफिनेशन बना दीजिए growth and development की। उसके बाद जो भी किसी भी राइटर का नाम आपको याद आए तो आप उसको लिख सकते हैं साइड में, जिससे आपका एग्जामिनर पे अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा कि हाँ आपने कुछ तो लिखा है, आपने आंसर तो लिखा है, आपको किसी राइटर का नाम तो याद है, क्योंकि आप जानते हैं इतने सारे बच्चों का एग्जाम पेपर कोई भी चेक नहीं कर पाता, पूरा कोई भी नहीं पढ़ पाता और इसके कारण आपको अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं। सो आई होप आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रही हो और आपको बहुत ज़्यादा अच्छी भी लगी हो। और इसी तरह से आई होप कि आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड एक्साइटेड होंगे और आगे की स्टडी को पूरा करने के लिए, आगे की स्टडी अपनी कंप्लीट करने के लिए जो कि हमारी DELED की होने वाली है, क्योंकि मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ आपको पढ़ाने के लिए DELED का syllabus. So thank you for watching Education Tech Flow.